नमस्कार दोस्तों आप सभी को गणेश चतूर्ती व्रत की धेर सारी शुब कामना है आज का हमारा वीडियो है गणेश चतूर्ती व्रत की कथा एक बार भगवान शंकर और माता पार्वती नर्मदा नदी के निकट पैठे थी वहां देवी पार्वती ने भगवान भोलेनाथ से समय वैतीत करने के लिए चोपड खेलने को कहा भगवान शंकर चोपड खेलने के लिए तो तयार हो गए परन्तु इस खेल में हार जीत का फैसला कौन करेगा इसका प्रश्ण उठा इसके जवाब में भगवान भोले नात ने कुछ तिन के एकत्रित कर उसका पुतला बनाया उस पुतले की प्राण प्रतिस्टा कर दी और पुतले से कहा कि बेटा हम चोपड खेलना चाते हैं परंतु हमारी हार जीत का फैसला करने वाला कोई नहीं है इसलिए तुम बताना कि हम मैंसे कौन हारा और कौन जीता यह कहने के बाद चोपड का खेल शुरू हो गया खेल तीन बार खेला गया और संयोग से तीनों बार पारवती जीत गई खेल के समाप्थ होने पर बालक से हार जीत का फैसला करने के लिए कहा गया तो बालक ने महादेव को विज़ई बताया यह सुनकर माता पारवती क्रोधित हो गई और उन्होंने क्रोध में आकर बालक को लंगडा होने वह कीचड में पड़े रहने का श्राप दे दिया बालक ने माता से माफी मांगी और कहा कि मुझसे अज्यानता वश ऐसा हुआ मैंने किसी द्वेश में ऐसा नहीं किया बालक के शमा मांगने पर माता ने कहा कि यहां गणेश पूजन के लिए नाक कन्याएं आएंगी उनके कहे अनुसार तुम गणेश व्रत करो ऐसा करने से तुम मुझे प्राप्त करोगे यह कहकर माता भगवान शिव के साथ केलाश परवत पर चली गई एक वर्ष बाद उस इस्तान पर नाकन्याएं आई नाकन्याओं से श्री गणेश के व्रत की विधी मालूम करने पर उस बालक ने 21 दिन लगातार गणेश जी का व्रत किया उसके श्रद्धा देखकर गणेश जी प्रसन हो गए और श्री गणेश ने बालक को मनोवांचित फल मांगने के लिए कहा बालक ने कहा कि हे विनायक मुझे में इतनी शक्ति दीजिये कि मैं अपने पैरों से चल कर अपने माता पिता के साथ केलाश परवत पर पहुँच सकूँ और वो यह देख प्रसन हो बालक को यह वर्दान दे श्री गणेश अंतरध्यान हो गए बालक इसके बाद केलाश परवत पर पहुँच गया और अपने केलाश परवत पर पहुँचने की कता उसने भगवान महादेव को सुनाई उस दिन से पार्वती जी शिव जी से विमुख हो गई देवी के रुस्ट होने पर भगवान शंकर ने भी बालक के बताय अनुसार श्री गणेश का व्रत 21 दिनों तक किया इसके प्रभाव से माता के मन से भगवान भोले नात के लिए जो नाराजगी थी वो स्वयम समाप्त हो गई पार्वती जी के मन में स्वयम महादेव जी से मिलने की इच्छा जागरत हुई वे शिक्र ही केलाश परवत पर आप पहुँची वहाँ पहुचकर पार्वती जी ने शिवजी से पूचा भगवन आपने ऐसा कौन सा उपाय किया जिसके फलसरूप में आपके पास भागी भागी आ गई हूँ शिवजी ने गणेश रत का इतिहास उनसे कह दिया यह व्रत विधी भगवन शंकर से ने माता पार्वती को बताई यह सुन माता पार्वती के मन में भी अपने पुत्र कार्थिके से मिलने की इच्छा जागरत हुई माता ने भी 21 दिन तक श्री गणेश रत किया और दुर्वा पुष्प और लड़ूओं से श्री गणेश जी का पूजन किया व्रत के 21 दिन कार्थिके स्वयम पार्वती जी से आ मिले कार्थिके ने यही व्रत विश्वा मित्र जी को बताया विश्वा मित्र जी ने व्रत करके गणेश जी से जन्म से मुक्त होकर ब्रह्म रिशी होने का वर मांगा गणेश जी ने उनकी मनोकामना पूर्ण की इस प्रकार श्री गणेश जी जतूर्ती व्रत को मनोकामना व्रत भी कहा जाता है इस व्रत को करने से वो सबकी मनोकामना पूरी करते हैं इस तरह पूजन करने से भगवान श्री गणेश अतिप्रसन होते हैं और अपने भक्तों की हर मुराद पूरी करते हैं भगवान गणेश जी की जै धन्यवाद